ये हैं CID के इंस्पेक्टर दया याने एक्टर दयानंद शेटी जो दरवाजे तोड़ने के अपने खास स्टंट के लिए काफी मशूर है शो में जब भी ACP प्रद्युमन को मुझरिम की खोज के दोरान किसी जगह पहुचना हो या दरवाजा तोड़वाना हो तो दया उनकी पहली पसंद होता है एक तरह से इंस्पेक्टर दया ACP प्रद्युमन का सीधा हात है दया यानी दयानंद शेटी करीब दो दशक से CID से जुड़े हुए हैं और आज वो बच्चों से लेकर बुड़वन तक के बीच काफी मशूर है लेकिन उनकी पहचान CID के दया से कहीं ज्यादा है दयानंद शेटी एक स्पोर्ट समयन थे लेकिन टांग में लगी चोट की वज़े से उन्हें अपना खेल छोड़ना पड़ा और एक्टर बन गए दयानंद शॉटपुट और डिसकस्थरो अर्थे और इन खेलों में उन्होंने धेर सारे प्राइज भी जीते 1994 में वो महराश्टर से डिसकस्थरो के चैंपियन बने इसके बाद उन्होंने क्राइम शो सी आईडी के लिए ओडिशन दिया और उसमें चुन लिये गए ना सिर्फ ये शो खूब पपुलर रहा है बलकि इसने दयानंद शेटी और बाकी कलाकारों के करियर को भी खूब उचाईयां दी है क्या आप जानते हैं कि दयानंद शेटी कितनी फीस लेते हैं इंटरनेट पर मौझूद आंकणों के हिसाब से दयानंद शेटी एक दिन की एक लाग फीस लेते हैं यानि अगर दयानंद महीने भर काम करते हैं तो उस हिसाब से दयानंद महीने भर में 30 लाग की कमाई करते हैं और वो भी सिर्फ असी आईडी से आज दयानंद शेटी की पॉपुलेरिटी दिनों दिन बढ़ रही है दयानंद शेटी ना सिर्फ अच्छे एक्टर है बल्कि एक बेहतरीन सिंगर भी है इसके अलावा फिल्मों में भी वो अपनी एक्टिंग का कमाल दिखा चुके है दयानंद शेटी ने सिंगहम रिटरंस जौनी गदार और रनवेज ऐसी फिल्मों काम किया